अक्सर आधुनिक समय में हर कोई कभी न कभी ऑनलाइन या कुरियर कंपनी के माध्यम से सामान बुलाता ही है, पर क्या हो अगर आपके घर पहुंचे पार्सल के बॉक्स में अचानक सांप निकल आए। ऐसा ही एक मामला nagpur के न्यू ज्ञानेश्वर नगर में सोमवार रात सामने आया है।
यहाँ के रहने वाले एक सेवानिवृत्त शिक्षक के घर बेंगलुरु से आए एक कंटेनर में करीब छह फुट का लंबा जहरीला कोबरा सांप निकला। सांप कंटेनर से निकलकर मकान की गटर लाइन में जाकर गायब हो गया। उसे पकड़ने के लिए काफी मशक्कत की गई। सर्प मित्रों को भी बुलाया गया, लेकिन देर रात सभी को चकमा देकर यह सांप गायब हो गया। सेवानिवृत्त शिक्षक सुनील लखेटे की बेटी परिभाषा बेंगलुरु की किसी कंपनी में काम करती है, लेकिन corona के चलते लगे लॉकडाउन में वह nagpur लौट आई थी और उसका वर्क फ्रॉम होम चल रहा था। लखेटे परिवार ने बेटी का बेंगलुरु का किराए का मकान खाली करा दिया और सामान एक परिचित के घर रख दिया था। परिचित द्वारा चार बॉक्स में सामान को गति एक्सप्रेस द्वारा nagpur भेज दिया गया। वाड़ी स्थित वड़ामना ट्रांसपोर्ट की कंपनी में यह माल पहुंचा और वहां कंपनी के गोदाम में रहा। वहां से एक वाहन में भरकर सोमवार रात यह सामान लखेटे के घर पहुंचा। सामान के पहुंचने पर तीन बॉक्स को खाली कर उसके सामान को घर में रख दिया। जैसे ही लखेटे चौथे बॉक्स को खोलने लगे तो उन्हें उसमें से सांप के फुफकारने की आवाज सुनाई दी। हिम्मत कर उन्होंने उस बॉक्स को खोला तो दंग रह गए। उसमें कोबरा सांप कुंडली मारकर बैठा हुआ दिखाई दिया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.